ग्राम पंचायत में गाउं को सरकारी सुविधाओं को कितना दिया जा रहा है या नहीं आज ग्राम सभा फटकॉली में हम लोगों की टीम गई सरकारी योजनाओं में क्या क्या कार कराये गया और क्या लोगों को मिला और क्या नहीं मिला इस पर जानकारी ली गई वहाँ पर ग्राम प्रधान पती योगेंदर पसास सुखला ने अपने ग्राम सभा में घुमा करके सब जगे दिखाया उन्होंने पकी नाली भी बनवाई तमाम विरोध होने के बाद भी पसासन के सायोग में उन्होंने नाली बनवाई अपने पिछले कारकाल में उन्होंने कारकाल में किया उनके ग्राम समा में 95, 140, 140 दिये गए हैं जिसमें से 82 बनकर इस्टार्ट हो गए हैं जो इस्तमाद हो रहा हैं बाकी निर्मारा धीन है उन्होंने आवास भी दिया पात्र लोगों को दिया है यहां का काम सराहिनी है ऐसे ही अगर सभी ग्राम प्रधान काम करें ही नहीं है सब्सक्काराने में प्राबलम हो रहे ही लेकिन आज तक डी पियारों ने उनको सफाइकर्मी उपलब्द कराय ही नहीं और नहीं उनका कोई जवाब दियो ऐसे प्रसातन कि लापरवाही के कारण ही और बीमारियां फैलती है और लोग महामारी के सिकार होते हैं ब अपने कारकाल में आपने सोखषटा कितना सोचालय होगा है विद्धार हमको मिला था पंचान देश्ट मेरा बन चुका है कुछ आधा बना हुआ है कुछ बनने जा रहा है और कितना अपने प्रहनमंत्री आवास दिया अपने ग्राम सभा में पाच जो सब कम्प्लीट है और प्रोड आप अपने कारकाल में नया बनवाए है या मेंटिनेंस किया है कितने के मतलब में में आपने मेंटिनेंस कराया है कि आपके मतलब मैं देखा हूँ ग्राम सभा में कुछ दो-चार मीटर छोड़ करके बाकित रोड आपके वहां किलियर है वह जो दो-चार मीटर जो पेंडिंग है उसके पीछे क्या का रहा है विवाद है लोग बनने नहीं दे रहे हैं तो इस पर आपने अपने स्थर से उचद्धिकारियों को सुझित कर दिया है सब्सक्राइब क्या करना चाहँगे सफाई करमचारी के लिए सफाई करमचारी हमारे हाए यह जो है पांच महिना के पाहले वह यह टॐ है यह जिलाद कारी में गया लेकिन वह पांच महिने के बाद वैक नहीं किया गया जिसरे मेरे जो है। कि वह कर वाया लेकिन हमारा गाउं संदेश देना चाहते हैं लोगों में हम आपके दोरा यह संदेश देना चाहते हैं कि है हमारा इस अंदेश है और सर्द का पर्चान है कि मैंने की जो काम किया है वो स्विशाद मुझसे किया है इमानदारी से किया है और लोगों के सामें